Hi friend, welcome to PLC. पिछले वीडियो में हम लोग Strings के बारे में पढ़े थे। स्ट्रिंग क्या होता है, कैसे हम स्ट्रिंग बनाते हैं, कोई स्ट्रिंग डाटा को स्टोर करना होता है तो कैसे हम लोग सिंगल डायमेंशनल एरे बनाते हैं, उसमें स्टोर करते हैं, इन सब चीज़ों को हम लोगों ने पिछले वीडियो में देखा था। आज के इस वीडियो में हम लोग string manipulation using library function देखेंगे। मतलब कुछ Function बना बनाया है, सी अगर आप इंस्टॉल करते हैं तो बना बनाया कुछ Function आपको दे दिया जाता है, उसी को लाइब्रेरी Function बोलते हैं। तो कुछ प्री डिफाइंड Function है जो स्ट्रिंग के साथ मैनिपुलेशन का काम करता है। मैनिपुलेशन का मतलब क्या कि अगर स्ट्रिंग में किसी तरह का एडिटिंग करना है, स्ट्रिंग को जैसे कि लोअर केस में लिखा उसको अपर केस में कन्वर्ट करना है, या स्ट्रिंग को रिवर्स प्रिंट कराना है, तो इस तरह के काम करने के लिए कुछ Function बना बनाया सी में अवेलेबल है, उसी Function के बारे में हम लोग पढ़ेंगे इस वीडियो में। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। There are many predefined functions are available in C language to manipulate strings. Predefined function मतलब पहले से बना हुआ Function है, बहुत सारा Function है, उसका यूज करके आप C language में स्ट्रिंग को मैनिपुलेट कर सकते हैं। ठीक है, Their definitions are available in string dot h header file. String dot h header file एक फाइल है जिसमें सारे Function का डिफिनेशन मौजूद है। मतलब इन सारे Function को अगर आप यूज करते हैं अपने प्रोग्रामिंग में तो आपको स्ट्रिंग डॉट एच लगाना पड़ेगा। जैसे कि हम लोग प्रिंट एफ स्कैन एफ को यूज करते थे तो स्टीरियो डॉट एच लगाते थे, ठीक उसी तरह से स्ट्रिंग डॉट एच लगाना होगा। ठीक है, हम लोग एग्जाम्पल करके देखेंगे, वहाँ पे काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए एक एक करके Function के बारे में पढ़ते हैं, फिर एग्जाम्पल में हम लोग कोडिंग करके इसको वहाँ पे यूज करके भी देखेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग देखते हैं सबसे पहला। तो पहला क्या है, strlen। तो ये क्या बोला है, the strlen function calculate the length of a given string. मतलब कि अगर कोई स्ट्रिंग है उसका लेंथ आपको पता करना है कितने कैरेक्टर का है, तो इस Function को यूज कीजिएगा, ये आपको लेंथ निकाल कर दे देगा। ठीक है, अब उसी तरह से दूसरा देखिए क्या है, कह रहा है S T R L W R. इस Function का नाम क्या है, S T R L W R. The S T R L W R function converts a given string into lower case. अगर कोई अपर केस में मतलब बड़े अक्षर में लिखा हुआ स्ट्रिंग है उसको आप लोअर केस में लिखना चाहते हैं, कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो इस Function को यूज कर लीजिए। और ठीक इसी का उल्टा काम करता है ये अगर कोई लोअर केस में स्ट्रिंग है उसको अपर केस में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो फिर इसे यूज कीजिए, ठीक है। और देखिए चौथा नंबर जो Function है ये, ये क्या है, S T R R E V, मतलब ये रिवर्स करता है। ये क्या करता है, इसको स्ट्रिंग दे दीजिएगा उसको ये रिवर्स कर देगा, मतलब उलट देगा। चलिए पांचवा देखते हैं। पांचवा जो Function है S T R C P Y, ये स्ट्रिंग को कॉपी करने के लिए यूज किया जाता है। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहे हैं। जैसे कि हम लोग एक इंटीजर टाइप अगर कोई वेरिएबल बनाते हैं ए, और ए में हमने डाल दिया टेन, ठीक है, और एक इंटीजर टाइप हमने वेरिएबल बनाया बी, और बी में कुछ नहीं है, बी है खाली। अगर हम बी इक्वल टू ए करते हैं तो ए का वैल्यू भी बी में चला जाता है, मतलब कॉपी हो जाता है। तो मतलब बी में अब क्या चला गया, बी में भी आ गया टेन। तो अगर एक वेरिएबल का वैल्यू दूसरे वेरिएबल में डालना होता है तो हम असाइन ऑपरेटर का इस्तेमाल कर लेते हैं, मतलब इक्वल टू साइन का इस्तेमाल कर लेते हैं। लेकिन स्ट्रिंग के केस में ऐसा नहीं होता है। ठीक यही काम अगर करना होता, अगर ये स्ट्रिंग वेरिएबल रहता, ये भी स्ट्रिंग वेरिएबल रहता और ये स्ट्रिंग डाटा रहता, तो इस तरह का काम करते तो एरर आता। तो वहाँ पे एक वेरिएबल से दूसरे वेरिएबल में अगर डाटा डालना होगा तो वहाँ पे कॉपी किया जाता है। स्ट्रिंग में आप असाइन नहीं कर सकते हैं, एक वेरिएबल का डाटा दूसरे वेरिएबल में असाइन नहीं कर सकते, वहाँ पे आपको कॉपी इसी Function का हेल्प लेना होगा, ठीक है। चलिए, तो ये सिंटेक्स है S T R C P Y function को अगर आप यूज करते हैं तो ये सिंटेक्स है। सिंटेक्स में देखिए लिखा हुआ है डेस्टिनेशन और सोर्स, ये थोड़ा सा आपके हेल्प के लिए लिखा हुआ है। डेस्टिनेशन का मतलब है कि यहाँ पे वो वेरिएबल का नाम लिखिएगा जिस वेरिएबल में कॉपी करके डाटा आएगा, और यहाँ पे उस वेरिएबल का नाम लिखिएगा जिस वेरिएबल से कॉपी करना है, ठीक है। तो चलिए अब सिक्स नंबर Function देखते हैं। सिक्स नंबर Function क्या है, S T R C A T. Concatenate एक वर्ड है। कंकटेनेट का मतलब क्या होता है, कंकटेनेट का मतलब होता है एक स्ट्रिंग के पीछे दूसरे स्ट्रिंग को जोड़ देना, मतलब दो स्ट्रिंग को जोड़ना। जोड़ना का मतलब एडिशन नहीं है, दो स्ट्रिंग को जोड़ने का मतलब कि ए बी सी ये एक स्ट्रिंग है और यहाँ पे आप रखें एक्स वाई जेड ये एक दूसरा स्ट्रिंग है। तो कंकटेनेट का यूज कीजिएगा तो ए बी सी में एक्स वाई जेड ये जुड़ जाएगा और ये पूरा का पूरा अपने आप में एक स्ट्रिंग बन जाएगा। तो इसी चीज़ को बोलते हैं कंकटेनेट करना। तो इस तरह का अगर काम करना होगा आपको तो इस Function को यूज करना होगा, ठीक है। तो कह रहा है कि the S T R C A T function concatenates the destination string and the source string and the result is stored in destination string. ठीक है, मतलब यहाँ पे एक वेरिएबल है जिसमें कुछ डाटा रखा हुआ है। सपोज कि यहाँ पे जो वेरिएबल है उसमें एक्स वाई जेड रखा हुआ है, यहाँ पे जो वेरिएबल है उसमें ए बी सी रखा हुआ है। तो इन दोनों को जब जोड़ेगा तो जोड़ने के बाद जो फाइनल रिजल्ट है वो डेस्टिनेशन वाले वेरिएबल में ही स्टोर होगा। ये कहने का इसका मतलब है। ठीक है, तो चलिए लास्ट Function देख लेते हैं। लास्ट Function क्या है, S T R C M P, मतलब कंपेयर करना। अगर दो स्ट्रिंग को कंपेयर करना है, जैसे होता है ना कि अगर दो वेरिएबल है, दोनों में सेम डाटा है, जैसे सेम नाम है, आप उसको कंपेयर करके चेक करना चाहते हैं क्या दोनों में एक ही नाम है, तो वहाँ पे इसका यूज किया जाता है। तो ये कैसे काम करता है, यहाँ पे लिखा हुआ है if the string are equal the function returns zero otherwise non zero. अगर दोनों में का डाटा मैच कर जाएगा तो ये जीरो रिटर्न करेगा, मतलब इंटीजर वैल्यू रिटर्न कर रहा है जीरो। तो जब आपको जीरो मिल जाएगा तो समझ जाइएगा कि दोनों वेरिएबल का वैल्यू सेम है। अगर जीरो नहीं मिला, कोई दूसरा वैल्यू मिलता है, तो इसका मतलब डाटा सेम नहीं है। ठीक है, तो इन सब चीज़ों को चलिए हम लोग कोड करके थोड़ा सा समझते हैं एक प्रोग्राम बनाकर। तो चलिए कोडिंग करने के लिए चलते हैं। एक बात का और ध्यान रखिएगा, ये जो भी है Function, इसको हम टर्बो सी प्लस प्लस में रन कराकर दिखाएंगे, क्योंकि ये मोबाइल में जो भी डिकोडर ऐप है उसमें ये Function काम नहीं करता है। पता ना क्यों काम नहीं करता है, लेकिन लैपटॉप में बेशक काम करता है। तो चलिए इस पर कोडिंग करते हैं। तो सबसे पहले हम जो नेसेसरी है उसको लगाते हैं, hash include hash include studio dot H, और साथ में हमको एक और चीज़ लगाना होगा, hash include conio dot H, क्योंकि यहाँ पे स्क्रीन क्लियर करने के लिए और स्क्रीन को होल्ड करने के लिए गेट सी एच का भी इस्तेमाल करते हैं हम लोग। ठीक है, तो उसके लिए कोनियो डॉट एच जरूरी है। और एक और चीज़ लगाना होगा, hash include string dot H, क्योंकि ये जो जो भी Function को हम अभी यूज करेंगे इसका डेफिनेशन कहाँ मौजूद है, इसका डेफिनेशन इसी के अंदर है, ये स्ट्रिंग डॉट एच के अंदर है। ठीक है, चलिए अब यहाँ से हम शुरू करते हैं इंट मेन। ठीक है, ये हो गया आपका Function, Function का बॉडी। ठीक है, और इसमें पहले से रिटर्न कर देते हैं। अब वहाँ पे इंट मेन लिखे हैं इसलिए रिटर्न जीरो हम कर देते हैं। चलिए अब जो कोड करना है अब हम वो कोड कर, सबसे पहले एक हमें क्या करना होगा, बनाना होगा कैरेक्टर एरे।
S T R one कर दीजिए इसे, ठीक है। वेरिएबल का नाम हमने क्या दिया, एस टी आर वन, और इसमें हम स्टोर कर देते हैं कुछ, जैसे कि गूगल ही स्टोर करते हैं, ठीक है, हो गया। हाँ, अभी गूगल को प्रिंट कीजिएगा तो ये क्या, ये स्मॉल केस में आएगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, पहले फंक्शन को यूज करते हैं जो strlen था, मतलब इसका लेंथ पता करना है। तो प्रिंटफ में ही ये सब करके देखेंगे। प्रिंट एफ, प्रिंटफ के अंदर हम लिखते हैं length, length of string equal to percent D. देखिए परसेंट डी हम इसीलिए लगा रहे हैं क्योंकि वो लेंथ इंटीजर, लेंथ जो रिटर्न करेगा वो अपने आप में इंटीजर वैल्यू होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट फंक्शन को ही कॉल कर लेंगे, प्रिंटफ के अंदर ही उस फंक्शन को कॉल कर लेते हैं S T R L E N, और इसमें हमको क्या पास कर देना होगा, इसमें हमको पास कर देना होगा एस टी आर वन, यही ना वेरिएबल का नाम है एस टी आर वन, ठीक है। और ये प्रिंटफ क्लोज, और यहाँ पे गेट सी एच लगा देते हैं। ये स्क्रीन को क्या करेगा, थोड़ा सा होल्ड करके हमको आउटपुट दिखाएगा। चलिए तो अब इसको हम रन करते हैं। तो देखिए हमने रन किया, स्ट्रिंग का जो लेंथ है वो कितना दिखा रहा है, सिक्स। तो इसका मतलब ये फंक्शन काम कर रहा है, ठीक है। तो चलिए अब लोग नेक्स्ट फंक्शन को ट्राई करते हैं। अब नेक्स्ट फंक्शन में क्या है, S T R L W R, मतलब ये लोअर, लोअर केस में कन्वर्ट करने वाला है। तो पहले हम लोग अपर केस में कन्वर्ट करके इसको देखते हैं, क्योंकि ये पहले से ही लोअर केस में है। तो उसके लिए हम लोग क्या यहाँ पे मैसेज में थोड़ा सा बदलाव कर देते हैं, क्या मैसेज में बदलाव कर देते हैं, यहाँ पे मैसेज में कुछ देते ही नहीं, चलो हटाइए, डायरेक्ट लिखते हैं परसेंट एस, क्योंकि अब स्ट्रिंग रिटर्न करेगा ना, अब इंटीजर तो रिटर्न नहीं करेगा, स्ट्रिंग रिटर्न करेगा, इसीलिए परसेंट एस हमने लिखा है। S T R U P R upper case में हम कन्वर्ट करेंगे, ओके। चलिए हो गया, ठीक है। अब इसको हम रन कराते हैं। पहले से स्क्रीन क्लियर करने के लिए भी हम यहाँ लिख देते हैं C L R S C R. ये सब करना पड़ता है क्योंकि हम टर्बो सी में कोडिंग कर रहे हैं। चलिए अब इसको रन करते हैं। तो देखिए वहाँ पे गूगल जो भी था स्मॉल केस में था, यहाँ कैपिटल में दिख गया, दिखाई दे रहा है ना, हाँ। तो इसका मतलब ये काम कर रहा है। चलिए अब हम क्या करते हैं, इसमें गूगल कैपिटल में ही लिखते हैं, ठीक है। हाँ, अब इसको लोअर केस में हम प्रिंट करके देखते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, S T R L W R lower, ठीक है। तो अब इसको रन कराइए, अब उसको लोअर केस में आपको दिखाएगा। देखिए लोअर केस में दिखाया, चलिए ठीक है। हर फंक्शन को हम लोग रन करा करा कर देख रहे हैं कि काम कर रहा है कि नहीं। हाँ, अब एक चौथा नंबर जो है उस फंक्शन का नाम है S T R R E V, मतलब रिवर्स में इसको प्रिंट कराना है। तो चलिए उसको भी यूज कर लीजिए, S T R R E V, ये रिवर्स कर देगा, गूगल का क्या प्रिंट कर देगा, रिवर्स। तो चलिए इसको रन कराते हैं। देखिए गूगल का रिवर्स में प्रिंट कर दिया, कर दिया ना। चलिए ये भी हो गया। हाँ, अब क्या करना है, S T R C P Y को देखना है, मतलब कि स्ट्रिंग को कॉपी करके देखना है। तो उसके लिए हमको एक और स्ट्रिंग पहले बनाना होगा। तो स्ट्रिंग कैसे बनाते हैं, कैरेक्टर एरे बनाते हैं, स्ट्रिंग वेरिएबल बन जाता है। तो एस टी आर टू इसका नाम दे देते हैं और इसका लेंथ क्या दे देते हैं, दस। पॉसिबिलिटी लेके चलते हैं दस का, क्योंकि गूगल वो कितना का है, छः कैरेक्टर का है। चलिए ठीक है। हाँ, अब क्या करना है, हमको एस टी आर वन वाला जो डाटा है वो एस टी आर टू में कॉपी करके डाल देना है। तो चलिए यहाँ पे आइए, यहाँ पे हम ऐसा नहीं कर सकते हैं S T R two equal to S T R one, इस तरह से हम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इंटीजर वैल्यू और फ्लोट वैल्यू ये सब रहता तो हम कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पे स्ट्रिंग वैल्यू है तो स्ट्रिंग वैल्यू को असाइन नहीं किया जा सकता है। तो यही काम कौन करता है, S T R C P Y function, S T R C P Y. अब इस फंक्शन में देखिएगा, और यहाँ पे दो argument पास करना है, डेस्टिनेशन और सोर्स। टारगेट सोर्स भी बोल सकते हैं। तो डेस्टिनेशन का मतलब कि जिसमें कॉपी करके डालना है, तो हमको एस टी आर टू में कॉपी करके डालना है, और किससे कॉपी करना है, एस टी आर वन, तो ये सोर्स हो गया, ठीक है। चलिए, तो अब प्रिंट करके देखना है कि एस टी आर टू में एक्चुअल में गया है कि नहीं डाटा। तो चलिए इसको हटाइए और इसको थोड़ा सा यहाँ पे इसको भी काटिए, इसको भी काटिए, और एस टू आर टू का डाटा देखना है। तो चलिए S two R S sorry S T R two, S T R two का डाटा हम प्रिंट कर रहे हैं। देखिएगा एस टी आर वन का डाटा नहीं प्रिंट कर रहे हैं, एस टी आर टू का डाटा प्रिंट कर रहे हैं। चलिए इसको रन कराते हैं।
देखिए गूगल उसमें भी कॉपी हो चुका है, ठीक है। तो इसका मतलब ये काम कर रहा है। हाँ, एक चीज़ और, हम कॉन्केटिनेट करके देखना है, मतलब जोड़ कर देखना है, ठीक है। उसके बाद वाला फंक्शन क्या है, S T R C A T. तो अब, अ, सेकेंड नंबर जो एरे है इसमें भी कुछ डाटा डाल ही देते हैं। तो इसमें इनिशियलाइज कर दीजिए, डाटा इक्वल टू कीजिए, और हालांकि इसमें इसको लेंथ दे दीजिए पहले से, ट्वेंटी लेंथ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या डाटा देते हैं, वेबसाइट, सॉरी वेबसाइट, ठीक है। चलिए हो गया, चलिए हो गया। अब हम क्या करते हैं, एस टी आर टू में ही एस टी आर वन का डाटा कॉन्केटिनेट करते हैं, ठीक है। चलिए, तो उसके लिए हमको यहाँ पे कौन सा फंक्शन यूज करना होगा, S T R C A T, S T R C A T, ठीक है। तो चलिए अब इसको रन कराते हैं। देखिए वेबसाइट गूगल आ गया ना। देखिए दोनों एकदम आपस में चिपक गया, बीच में स्पेस भी नहीं। इसी चीज़ को बोलते हैं कंकेटिनेट करना, एक का डाटा दूसरे में जोड़ देना, ठीक है। हाँ, अब S T R C M P ये एक आखिरी फंक्शन बचता है, इसको भी करके देख लेते हैं। कंपेयर करके देखना है हमको, ठीक है। तो कंपेयर करके देखना है तो कंपेरिजन जब करेंगे तो हमको रिजल्ट के तौर पे इंटीजर वैल्यू मिलेगा, ठीक है। तो एक इंटीजर वेरिएबल बना लेते हैं। क्या करते हैं, इंटीजर एक वेरिएबल बना लेते हैं जिसमें वो रिजल्ट को रखेंगे, आर ई एस सी कर देते हैं इसको, ठीक है। चलिए अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे S T R C M P और डाटा कुछ रिटर्न भी मिलेगा ना, तो उसको किस में रखना है, आर ई एस में। तो R E S equal to बाकी ये सब चीज़, ठीक है। चलिए तो अब हम क्या करते हैं, आर ई एस को प्रिंट करके देखेंगे। तो आर ई एस को प्रिंट कीजिए यहाँ पे, तो आर ई एस को प्रिंट करना है तो परसेंट डी लगाइए आप, परसेंट एस नहीं, R sorry R E S, हाँ आर ई एस ही ना है, हाँ आर ई एस। चलिए अब इस चीज़ को प्रिंट करके देखते हैं। देखिए फोर्टी एट आया, बोले ना कि ये कंपेयर करेगा, जब मैच कर जाएगा डाटा तब जीरो आएगा, अगर नहीं मैच करेगा तो जीरो के अलावा कुछ और आएगा। तो चलिए फिर से क्या करते हैं, अब रन कराते हैं और सेम दूसरे वाले में भी क्या करते हैं हम लोग, सेम डाटा डालते हैं, मतलब गूगल कैपिटल में, ठीक है।
अब इसको रन कराते हैं, देखिए जीरो आया। दोनों का डाटा जब सेम रहा तो मैच किया तो रिजल्ट क्या आया, जीरो। तो अब इसी आधार पे इस फंक्शन को यूज करके आप बहुत अच्छा अच्छा प्रोजेक्ट भी कर सकते हैं, स्ट्रिंग पे आधारित बड़ा बड़ा प्रोग्रामिंग भी कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा।